hello friends, मैं रेनू आप सभी का स्वागत करती हूँ Renu the kitchen channel पे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं golgappe, बिल्कुल बाजार जैसे, वो भी सूजी के, बहुत ही बढ़िया बनाएंगे आज हम। अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे बहुत ही बढ़िया रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन को क्लिक करना तो भूलिएगा नहीं। तो चलिए आइए बनाते हैं बाजार जैसे golgappe. तो चलिए बनाते हैं बिल्कुल बाज़ार जैसे golgappe. उसके लिए मैंने यहाँ पे सूजी ले ली है, इसको हम रवा भी कहते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ दो तीन चम्मच तेल डालूँगी इसमें मैं। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का ही सा नमक डाला है हमने। लॉकडाउन चल रहा है, बाज़ार में टिक्की विक्की बिल्कुल बंद है, हमें टिक्की खाने के लिए बहुत मन हो रहा है तो हम इस तरीके से बिल्कुल बाज़ार जैसी टिक्की बना सकते हैं। अगर आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो। इसको अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के गूँथेंगे, आटे को हम अच्छे से गूँथ लेंगे। इस तरीके से धीरे-धीरे पानी डालना है और आटे को हमें गूँथना है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बिल्कुल बाज़ार जैसे बनेंगे हमारे golgappe. अब यहाँ पे देखिए आटे को अच्छे से गूँथना है, हमें गुमकी लगानी है इसमें इस तरीके से। इस तरीके से हमें आटे को गूँथना है। ये देखिए आटा हमारा गूँथ के तैयार हो चुका है। अब इसको हम कम से कम एक घंटे के लिए रख देंगे। तो चलिए आइए, एक घंटा हो चुका है, हमारी सूजी अच्छे से फूल चुकी है, आटा भी बढ़िया सेट हो चुका है। अब आटे को हम अच्छे से और सेट कर लेते हैं। अब इसकी हम बनाएंगे लोइयाँ। इस तरीके से हम आटे को कर लेंगे, इसलिए इकट्ठी हम लोइयाँ बना लेंगे, इसलिए हमें बेर बेर इसको लोइयों को तोड़ना नहीं पड़ेगा, इसलिए बेलने में भी दिक्कत नहीं होगी। पहले हम इकट्ठी यहाँ लोइयाँ बना लेंगे। इस तरीके से हम लोइयों को तोड़ लेंगे, सारी लोइयों को इस तरीके से। बच्चों को तो काफ़ी पसंद होते हैं golgappe. इस तरीके से अब हम लोई भी बना के रख लेंगे। घर पे आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा golgappe, बच्चों को काफ़ी पसंद आएंगे, सभी को काफ़ी पसंद आएंगे। अब इसको बेलन से हम इस तरीके से बेलेंगे। हमें चारों तरफ एक सा ही रखना है, हल्के हल्के हाथ से इसको बेलना है, चारों तरफ एक जैसा ही होना चाहिए।
अब ये देखिए बेल चुका है। अब दूसरा भी हम इसी तरीके से बेल लेंगे। हमें टिक्कियों को अच्छी तरीके से चारों तरफ से एक सा ही बेलना है। गोलगप्पे बनके तैयार होंगे हमारे तभी बढ़िया से। ये देखिए अब हम इसको हम एक कपड़े पे डाल लेंगे। इस कपड़े पे डालेंगे हम इसको। अब इसको हम ढक के सारी टिक्कियों को इसी तरीके से बेल लेंगे। देखिए मैंने सभी लोइयों को बेल के रख लिया है इधर और कपड़े से ढक के रख लिया है। सारी लोइयाँ हमने बेल ली हैं, कढ़ाई मैंने रख ली है। तेल भी अच्छा गर्म हो चुका है। तेल हमारा बढ़िया गर्म होना चाहिए तभी हम टिक्कियों को डालें इसमें तेल में, तभी हमारी टिक्कियाँ बहुत ही बढ़िया फूलेंगी और अच्छी बनेंगी, बिल्कुल बाज़ार जैसी। अब इसको हम पलट लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया टिक्की बनके तैयार होंगी हमारी, बिल्कुल बाज़ार जैसी। ये देखिए इस तरीके से तो हम थोड़ी देर इसको सेकेंगे, कढ़ाई में ही इसको हम थोड़ी देर तक इसी तरीके से सेकेंगे। अब इसको हम निकाल लेंगे। देखिए फूली फूली गोलगप्पे हमारे सिक्के तैयार हो गए हैं, अब उनको निकाल लिया है। अब इसी तरीके से हम दूसरे भी इसमें इस तरीके से डालेंगे। हमें कढ़ाई अच्छी गर्म होनी चाहिए तभी हमें टिक्की डालनी है। इस तरीके से बहुत ही बढ़िया गोलगप्पे बनके तैयार हो चुके हैं। इस तरीके से हम पहले पलट लेंगे इसको और इसको थोड़ी देर तक सिकने देंगे। ये देखिए टिक्कियों को हमने अच्छे से सेक लिया है। अब इनको भी हम निकाल लेंगे। इसको भी हम निकाल के निकाल लेंगे इस तरीके से। देखिए वाह, बहुत ही बढ़िया बाजार जैसी टिक्की बनके तैयार हुई है हमारी। इन्हीं सभी टिक्कियों को हम इसी तरीके से सेक लेंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया टिक्की बनके तैयार हो चुकी है हमारी। इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं है, बिल्कुल भी तेल नहीं भर रहा है, बिल्कुल सूखी सूखी टिक्की बनके तैयार। ये देखिए हमारी फूली फूली सूजी की टिक्की बनके तैयार हो गई है, बिल्कुल बाजार जैसी बनी है, बिल्कुल क्रिस्पी। ये देखिए बिल्कुल बाजार जैसी बनी है हमारी सूजी की टिक्की। आप भी इसी तरीके से अपने घर पे बनाइएगा, बच्चों को खिलाइएगा, बड़ों को खिलाइएगा, आप खुद भी खाइएगा। और आप सभी मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा है। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सभी को मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं। अब इसको आप बढ़िया चटपटे पानी के संग पीजिए, बहुत मज़ा आएगा। मैं तो जा रही हूँ पीने। Bye bye.